आगरा के कश्मीरी बाजार में 100 साल पुराना दो मंजिला मकान बारिश के कारण गिर गया। मकान गिरने से चार लोग मलबे में दब गए। स्थानीय लोगों ने रेस्क्यू कर सभी घायल को अस्पताल में भर्ती कराया।
आगरा में लगातार हो रही बारिश से जर्जर मकान धराशायी हो गए हैं। थाना कोतवाली अंतर्गत कश्मीरी बाजार में दो मंजिला जर्जर मकान गिर गया। मलबे में चार लोग दब गए। लोगों ने रेस्क्यू कर सभी को बाहर निकाला। घायल अवस्था में सभी को अस्पताल में भर्ती कराया गया। रेस्क्यू का वीडियो भी सामने आया है। कोतवाली क्षेत्र के कश्मीरी बाजार में कई सालों से दो मंजिला मकान खाली पड़ा है। लोगों ने बताया कि मकान करीब सौ साल पुराना है। रखरखाव न होने के कारण मकान जर्जर हो गया था। दो दिन से हो रही बारिश के चलते गुरुवार सुबह करीब 11 बजे मकान भरभरा कर गिर पड़ा। लोगों ने बताया कि गली से बाइक पर तीन लोग जा रहे थे और एक युवक सफाई कर रहा था। सभी लोग मलबे में दब गए। मकान गिरने से अफरा तफरी मच गई। चीख पुकार और आवाज सुनकर लोग घरों से बाहर निकल आए। लोगों ने राहत बचाव कार्य शुरू किया। मलबे में दबे लोगों को काफी मशक्कत के बाद बाहर निकाला गया। सूचना पर पुलिस भी मौके पर पहुंची। गंभीर अवस्था में सभी को इलाज के लिए एसएन मेडिकल कॉलेज भेजा गया है। लोगों ने बताया कि कश्मीरी बाजार में ऐसे और भी जर्जर मकान हैं। ये मकान बंद पड़े हैं। इनमें कभी भी हादसा हो सकता है। आसपास के लोग दहशत में हैं। उनको डर सता रहा है कि कहीं कोई गंभीर हादसा ना हो जाए। SEA News के लिए आदर्श शर्मा की रिपोर्ट।